नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है ह्रीश और आप देख रहे हैं इलेक्रौनिक्स बर्मा तो दोस्तों मैं आज आपको बता हुँगा इन फैन के बारे में क्या आप इनको कैसे पता लगा सकते हैं यह हाई स्पीट है यह लोई स्पीट है यह मीडियम स्पीट है तो देखे दोस्तों यह फोर वाले फैन है हमारे तो दोस्तों अगर आपको नहीं नहीं मिलते हैं तो आप जो है कोई भी कम्पूटर की दुगान पर जाके फोर वाले ले के आ सकते हैं क्योंकि फोर वाले की जो बेकार होती है यह वाली और आपको खाली यलो और ब्लैक वायर रएनी है यह हमारी यलो वाली जो है हमारी positive है और यह हमारी negative higher है जिसे हम वाराबोल देनी है तो दोस्तों इनकी पहक्चान कैसे कर नहीं है हमें कि लो यह इसमें लिखा हुआ है 0.40A यह इसके एंपर होते हैं दोस्तो और 12V और दूसरा देखिये इसके इंदर क्या लिखा हुआ है 12V 0.50A तो दोस्तो हमें क्या करना है जब भी हम मार्केट से किसी भी अपने एंपलिफायर में फैन लगाने के लिए लाते हैं तो हमेशा यह याद रखें कि यह जो हमारा इसमें एंपेर लिखा होता है यह आपका कम से कम 50 या 60 या 80 तक होना चाहिए क्योंकि अगर ज्यादा होगा तो यह आपका फैन उतना ही तेज़ चलेगा देखिए तो मैं दोनों को चला के दिखाता हूं तो मैं इन देखिए दोस्तों 12 बोल्ड दे देता हूं और आपको चला के दिखाता हूं कि इनकी स्पीड कैसी है तो देखिए दोस्तों मैं आपको इसको अब चला के दिखाता हूं यह मैंने पोजिटिव लगा दिये यलो पर और यह बिलेक पर ग्रीन यह देखिए तो यह देखिए यह हमारा 40 एंपियर में है इसकी स्पीड देख लिजे और आप मैं आपको दिखाता हूं इसकी स्पीड यह देखिए तो दोस्तों आप हमेशा याद रखिए कि आप जो है यह एंपियर कम से कम 0.50 या 60 या 80 तक लेके आना है और उससे उपर भी जा सकते हैं लेकिन यह ज्यादा उपर जाओगे तो आपका जो है फैन आवाज करेगा एंपियर के अंदर और फैन की आवाज ज्यादा आएगी तो इसलिए 50 या 60 तक रखें लेकिन उससे नीचे ना लें क्योंकि हमारे मार्किट में क्या है वह 0.17 0.18 0 0.25 इसके अंदर मिलते हैं मार्किट के अंदर तो उनके अंदर स्पीट नहीं होती है और वह हमारे एंपिलिफार को अच्छी तरीके से कूलिंग नहीं कर पाते हैं तो इसलिए दोस्तों यह मैंने वीडियो बनाई है मैं चाहता हूं कि आपके पास छोटी से छोटी भी जा पुर्दवाना